साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है अच्छाई पलट पलट कर आती रहती है। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, श्रीनिवास जी ने अपनी पत्नी को कहा, सुनो आज चार तारीख हो गई है, पेंशन लेने का समय आ गया है, मैं बैंक जा रहा हूँ, अगर मुझे आने में देर हो जाए तो परेशान मत होना। वैसे भी युवाओं को समय की कद्र कहाँ है, छोटा छोटा काम करने में भी कई घंटे लगा देते हैं। अपनी पत्नी को ये कहकर जब श्रीनिवास जी घर से बाहर जाने लगे तो उनकी पत्नी ने पीछे से कहा, आपके इतने सारे विद्यार्थी हैं, उन्हीं में से किसी को क्यों नहीं कह देते? श्रीनिवास जी का कहना था, ज़माना बदल गया है, अब पहले जैसे विद्यार्थी कहाँ हैं जो अपने गुरु को मान सम्मान दें, उन्हें तो मेरा नाम भी याद नहीं होगा। अपनी पत्नी को ये जवाब देकर वो बैंक चले गए। महीने का पहला सप्ताह होने की वजह से बैंक में बहुत भीड़ थी। एक खाली कुर्सी देखकर श्रीनिवास जी बैठ गए और फॉर्म भरकर कैशियर वाले डेस्क के सामने खड़े हो ही रहे थे कि एक स्टाफ ने उन्हें आदर सहित कुर्सी पर बिठा दिया और स्वयं फॉर्म लेकर कैशियर के कैबिन में चले गए। इससे पहले कि श्रीनिवास जी कुछ समझ पाते तब तक बैंक का चपड़ासी उनके लिए चाय ले आया। उन्होंने ये कहकर मना कर दिया कि वो बिना चीनी की चाय पीते हैं। चपड़ासी बोला, साहब ने बिना चीनी वाली चाय का ही ऑर्डर दिया है, कहकर उसने श्रीनिवास जी के हाथ में चाय की प्याली थमा दी। साध संगत जी, श्रीनिवास जी ने घड़ी देखी तो दस बजकर पाँच मिनट हो रहे थे। सोचने लगे, चाय पिलाई है, लगता है दो घंटे से पहले मेरा काम नहीं होगा। तभी एक बत्तीस वर्षीय सज्जन ने आकर श्रीनिवास जी के पांव छुए और विड्रॉ की गई राशि उनके हाथ पर रख दी। इतना जल्दी काम पूरा होते देख श्रीनिवास जी हैरान हो गए। उन्होंने उस सज्जन को धन्यवाद देते हुए परिचय पूछा तो वो कहने लगा, सर मैं इस बैंक का नया मैनेजर हूँ, एक सप्ताह पहले ही मैंने ज्वाइन किया है, लेकिन उससे पहले मैं आपका विद्यार्थी हूँ। विद्यार्थी? श्रीनिवास जी ने हैरानी से पूछा। उस व्यक्ति ने कहा, जी सर, सन 2004 में आप सहारनपुर के एक उच्च माध्यमिक विद्यालय में नौवीं कक्षा के विद्यार्थियों को गणित पढ़ाते थे। मैं भी उनमें से एक था। गणित मुझे समझ नहीं आता था। परीक्षा में पास होने के लिए मैंने नकल करना चाहा और मैं पकड़ा गया और प्रिंसिपल साहब मुझे रेस्टिकेट कर रहे थे। तब आपने उनसे आकर कहा था कि ना समझे में विद्यार्थी तो गलती कर ही देते हैं, हम शिक्षक हैं, हमारा काम उन्हें शिक्षा देने के साथ साथ सही राह दिखाना भी है, और ये इस लड़के की पहली गलती है। रेस्टिकेट कर देने से इसका पूरा साल बर्बाद हो जाएगा, जो कि मेरे विचार में उचित नहीं है। आपने फिर प्रिंसिपल से विनती की थी कि मुझे माफ़ी देकर अगली परीक्षा में बैठने दिया जाए।
प्रिंसिपल सर ने आपकी बात मान ली थी और आपने अलग से मुझे ट्यूशन पढ़ाया और मैं परीक्षा में अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होकर आज आपके सामने खड़ा हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। हाथ जोड़कर मैनेजर साहब ने अपने गुरु को धन्यवाद दिया और सम्मान से उन्हें बाहर तक छोड़ने भी आए। घर लौटते समय श्रीनिवास जी सोचने लगे, ज़माना चाहे कितना भी बदल क्यों ना जाए, जीवन भले ही मशीनी हो जाए, लेकिन विद्यार्थियों के दिलों में गुरु का सम्मान हमेशा रहेगा। तभी तो कहते हैं कि अच्छाई पलट कर ज़रूर वापस आती है। साध संगत जी, पुराने समय की बात है। ब्रिटेन के स्कॉटलैंड में फ्लेमिंग नाम का एक किसान था। एक दिन वो अपने खेत में काम कर रहा था। अचानक पास में से उसे किसी के चीखने की आवाज़ सुनाई दी। किसान ने अपना साजो सामान और औजार फेंका और तेज़ी से आवाज़ की ओर लपका। आवाज़ की दिशा में जाने पर उसने देखा कि एक बच्चा दलदल में डूब रहा था। वो बच्चा कमर तक कीचड़ में फंसा हुआ बाहर निकलने के लिए संघर्ष कर रहा था और वो बच्चा डर के मारे बुरी तरह से कांप रहा था और चिल्ला रहा था। उस किसान ने आनन फानन में लंबी टहनी ढूंढी और अपनी जान पर खेलकर उस टहनी के सहारे बच्चे को दलदल से बाहर निकाला। अगले दिन उस किसान की छोटी सी झोपड़ी के सामने एक शानदार गाड़ी आकर रुकी और उस गाड़ी में से कीमती वस्त्र पहने एक सज्जन उतरे। उन्होंने किसान को अपना परिचय देते हुए कहा कि मैं उस बच्चे का पिता हूँ जिसे आपने कल बचाया था और मेरा नाम रुडोल्फ चर्चिल है। फिर उस अमीर रुडोल्फ चर्चिल ने कहा कि वो इस एहसान का बदला चुकाने आए हैं। फ्लेमिंग नामक उस किसान ने उन सज्जन के ऑफर को ठुकरा दिया और किसान ने कहा, मैंने जो कुछ किया है उसके बदले में मैं कोई पैसा नहीं लूँगा। किसी को बचाना मेरा कर्तव्य है, ये मानवता है, इंसानियत है और मानवता का, इंसानियत का कोई मोल नहीं होता। साध संगत जी, अब इसी बीच फ्लेमिंग का बेटा झोपड़ी के दरवाजे पर आया। उस अमीर सज्जन की नज़र अचानक से उस पर गई तो उन्हें एक विचार सूझा। उस अमीर व्यक्ति ने पूछा, क्या ये आपका बेटा है? किसान ने गर्व से कहा, हाँ, ये मेरा बेटा है। अब उस अमीर व्यक्ति ने नए सिरे से बात शुरू करते हुए किसान को कहा, ठीक है, अगर आपको मेरी कीमत मंजूर नहीं तो ऐसा करते हैं कि आपके बेटे की शिक्षा का भार मैं अपने ऊपर ले लेता हूँ। मैं इसे उच्च स्तर की शिक्षा दिलवाने की व्यवस्था करूँगा जैसी मैं अपने बेटे को दिलवा रहा हूँ। फिर आपका बेटा आगे चलकर एक ऐसा इंसान बनेगा जिस पर हम दोनों गर्व महसूस करेंगे। किसान ने सोचा कि मैं तो अपने बेटे को उच्च शिक्षा दिला पाऊंगा नहीं और ना ही इसके लिए सुविधाएं जुटा पाऊंगा जिससे कि ये बड़ा आदमी बन सके, अतः मैं इस अमीर व्यक्ति के प्रस्ताव को स्वीकार कर ही लेता हूँ। साध संगत जी, बच्चे के भविष्य के खातिर फ्लेमिंग तैयार हो गया। अब फ्लेमिंग के बेटे को सर्वश्रेष्ठ स्कूल में पढ़ने का मौका मिला।
आगे पढ़ते हुए उसने लंदन के प्रतिष्ठित सेंट मेरीज मेडिकल स्कूल से स्नातक डिग्री हासिल की और फिर किसान का यही बेटा पूरी दुनिया में पेनिसिलिन का आविष्कारक महान वैज्ञानिक सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के नाम से विख्यात हुआ। लेकिन साध संगत जी, ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती। कुछ वर्षों के बाद उस अमीर के बेटे को निमोनिया हो गया और उसकी जान सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा बनाए गए पेनिसिलिन के इंजेक्शन से ही बची। उस अमीर चर्चिल के बेटे का नाम था विंस्टन चर्चिल, जो कि दो बार ब्रिटेन के प्रधानमंत्री रहे। है ना आश्चर्यजनक संयोग? इसीलिए कहते हैं कि इंसान को हमेशा अच्छे काम करते रहना चाहिए, क्योंकि आपका किया हुआ काम आखिरकार लौटकर आपके ही पास आता है। यानी अच्छाई पलट पलट कर आती रहती है। यकीन मानिए, मानवता की दिशा में उठाया गया प्रत्येक कदम आपकी स्वयं की चिंताओं को कम करने में मील का पत्थर साबित होगा। कुएं में उतरने के बाद बाल्टी झुकती है, लेकिन झुकने के बाद वो भर कर ही बाहर निकलती है। और यही तो ज़िंदगी जीने का सार है। और हमारा जीवन भी कुछ ऐसा ही तो है, जो झुकता है वो अवश्य कुछ ना कुछ लेकर ही उठता है। साध संगत जी, उम्मीद है कि आपको आज की ये साखी ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर भी कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, सेवा सिमरन सत्संग कीजिए, सतगुरु माता जी के चरणों से जुड़े रहिए। प्रेम से बोलिए धन nirankar ji.